नमस्कार दोस्तों, मैं एस्ट्रोलॉजर सचिन स्वागत और अभिनंदन करता हूं अपने सभी प्रिय दर्शकों का। कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूं बहुत अच्छे होंगे, खुश होंगे, प्रसन्न होंगे, आनंद में होंगे। हम बात करने वाले हैं सितंबर 2022 के राशिफल की। यह जानकारी चंद्र राशि और नाम राशि पर आधारित होगी। हम देखेंगे कि ग्रह क्या चमत्कार दिखाएंगे आपके जीवन में इस महीने में, आपको क्या चुनौतियां आएंगी, क्या कुछ आसानी से मिल जाएगा, जीवन के किस क्षेत्र में आपको संघर्ष करना पड़ेगा, इन सभी विषयों पर हम विस्तार पूर्वक चर्चा करेंगे। ग्रह, नक्षत्र, ग्रहों का परिवर्तन, ग्रहों के द्वारा बनने वाले शुभ अशुभ योग, ये सारी जानकारियां जो है हमने इकट्ठा करी, फिर उसमें से एक निचोड़ निकाला कि आपको क्या मिलने वाला है, ताकि आप एक सरल भाषा में चीज़ों को समझ जाएं और आने वाले महीने को एंजॉय कर सकें। और उपाय भी बताएंगे जिन उपायों के माध्यम से आपका जीवन बहुत अच्छा हो सके। तो आइए, क्या सितंबर के महीने में आपकी राशि का भाग्य उदय होगा? क्या ग्रह सितारे चमत्कार दिखाएंगे? आइए शुभारंभ करते हैं। मैं आपसे आग्रह करूंगा कि आप सभी लोग चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन के बटन को दबाएं, Facebook और Instagram पर भी हमें फॉलो करें। आइए शुभारंभ करते हैं। अब हम बात करने वाले हैं धनु राशि की। धनु राशि यानी कि देवगुरु बृहस्पति की राशि, यानी कि सबसे बड़े ग्रह, सबसे शानदार ग्रह, सबसे ज्यादा फल देने वाले ग्रह की राशि की बात कर रहे हैं। 9 नंबर की राशि है, धार्मिक प्रवृत्ति की राशि है। तो धनु राशि वालों के लिए अगर हम बात करें ग्रहों की व्यवस्था की, तो ये ग्रहों की व्यवस्था, ये कुंडली आपको दिखाई पड़ रही है, ग्रहों का गोचरी व्यवस्था है। ये वक्त वक्त पर ग्रह अपना स्थान परिवर्तन करते रहेंगे। रिजल्ट क्या है वो मैं आपको बताने वाला हूं इस महीने में इन ग्रहों की ग्रही व्यवस्था का। तो धनु राशि के अगर परिवार की या घर की बात की जाए तो आपका ज्यादातर वक्त परिवार की चिंता में बीतेगा, परिवार वालों की देखरेख में बीतेगा। घर के सभी सदस्यों के साथ आपका बहुत अच्छा तालमेल बैठा रहेगा, प्यार बना रहेगा, स्नेह बना रहेगा। घर में कुछ पूजा पाठ हो सकते हैं, किसी की शादी वगैरह का छोटा मोटा फंक्शन हो सकता है। घर में मन लगेगा, घर की चीजों में मन लगेगा। घर में जो कोई तनाव थे उसको दूर करने की कोशिश करेंगे, अपनी गलतियों की माफी भी मांग लेंगे। किसी के घर में कोई तलाक उलाक वाली बात चल रही थी, पति पत्नी का झगड़ा था, तो वो भी दूर होता हुआ दिखाई पड़ रहा है। जल्द ही कोर्ट कचहरी के मामले, जो पारिवारिक मामले हैं या झगड़े के मामले हैं, वो सुलझ जाएंगे। बड़े बुजुर्ग आप लोगों को टूटने नहीं देंगे, फिर एकजुट कर देंगे और आपको अच्छा मार्गदर्शक मिलेगा और आप आगे बढ़ जाएंगे। तो परिवार में कहते हैं थोड़ी बहुत खटपट के बाद सब कुछ ठीक हो जाएगा। अब बात करें नौकरी और व्यापार की, तो कुछ आप बढ़िया करने वाले, कुछ ऐसा करने वाले हैं जो आपको आज इतना अच्छा रिजल्ट ना दे, लेकिन भविष्य में अच्छा रिजल्ट देगा। इस महीने देखिए, अगर आप कुछ ऐसे समझौते करने जा रहे हैं, कोई ऐसी डील करने जा रहे हैं जिसके बारे में आपको कम जानकारी है, आपके पार्टनर को ज्यादा जानकारी है। देखिए, एक डील होती है कि मुझको भी आता है, तुमको भी आता है। एक डील होती है कि मुझको कम आता है लेकिन पार्टनर को ज्यादा आता है कोई काम। अगर ऐसी कोई डील है जहां पर आप नीचे हैं, आपका पार्टनर ऊपर है, तो ऐसी डील मत करिएगा, बराबर की डील करिएगा। किसी ऐसे काम में पैसे का निवेश मत करिएगा जहां पर आपको जानकारी ना हो, बस कहीं सुनी बातों में या दोस्ती यारी में आकर पैसा लगा देते हैं कई लोग, तो वहां पैसा फंस जाएगा, फिर आप अपना ही पैसा डूबता हुआ देखेंगे। कोई नया समझौता बिना सोचे समझे मत करिएगा, वरना नुकसान हो जाएगा। जो लोग नौकरी में हैं, बहुत सही तरीके से आपकी नौकरी चल रही है, उसको वैसे ही चलने दीजिए, कोई दिक्कत नहीं आएगी। जहां पर आपने खुद अपने कामों को बिगाड़ना शुरू किया तो दिक्कतें आ जाएंगी। कुछ लोग बहुत अच्छा करेंगे, कुछ लोग इतनी बढ़िया सफलता पाएंगे इस महीने में कि रिकॉर्ड तोड़ देंगे अपनी नौकरी और व्यापार में। राजनीति में आपको अच्छी सफलता मिल सकती है, अच्छे और महत्वपूर्ण लोगों से बातचीत होगी, अच्छा ज्ञान आपको मिलने वाला है। नौकरी में आपको पूरा सपोर्ट बॉस का होगा, आपके नीचे काम करने वालों का होगा। सरकारी लोगों की जो भी लोग नौकरी करते हैं उनको भी सपोर्ट पूरा मिलने वाला है। तो कुल मिलाकर नौकरी व्यापार जो चल रहा है वो बढ़िया चलता रहेगा, लेकिन नई पार्टनरशिप में देख लीजिएगा कि दोनों पलड़े भारी होने चाहिए, एक ऊंचा है और एक नीचा है तो दिक्कत आ जाएगी। राजनीति के लिए वक्त अच्छा है, करियर बनाने के लिए वक्त बहुत अच्छा है, नौकरी व्यापार के लिए बहुत अच्छा वक्त है, कहीं आपको दिक्कत नहीं आएगी, छोटा मोटा संघर्ष आ सकता है। बात करें आर्थिक स्थिति की, पैसों की, तो आर्थिक स्थिति बहुत बढ़िया रहेगी, पैसों की कोई कमी नहीं है, पैसा जैसे आ रहा था वैसे आता जाएगा। बात करें देश विदेश की यात्रा की, तो वो जरूर संभव है। जैसा जिसका काम है, जिसका काम देश में बनता है वो देश की यात्रा करेगा, जिसका काम विदेश से बनता है उसको विदेश की यात्रा करेगा। विदेश में पढ़ाई लिखाई के लिए, स्कॉलरशिप के लिए या कुछ शॉर्ट टर्म कोर्स करने के लिए आप जा सकते हैं, या किसी ऑनलाइन कोर्स में आप इनरोल कर सकते हैं जो विदेश से जुड़ा हुआ हो, यानी कोई विदेशी कंपनी चलाती हो, विदेशी कॉलेज से आप जुड़कर भी पढ़ाई कर सकते हैं। बात करें शिक्षा और करियर की, तो बहुत ज़्यादा मेहनत तो करनी पड़ेगी पढ़ाई लिखाई में, दिमाग थोड़ा फिरा रहेगा, आपकी कोशिशें उतनी अच्छी नहीं रहेंगी जितनी होनी चाहिए, या कोशिशें अच्छी रहेंगी तो रिजल्ट अच्छा नहीं रहेगा। कुल मिलाकर संघर्ष की स्थिति पढ़ाई लिखाई में बनेगी, थोड़ा ज़्यादा ध्यान देने की आवश्यकता है। शॉर्टकट तरीके से पढ़ाई लिखाई मत करिएगा। जो बच्चे कॉलेज स्कूल में पढ़ रहे हैं, बड़ी क्लास में पढ़ रहे हैं, उनको कोई अच्छे स्कॉलरशिप मिल सकता है, वो पढ़ाई लिखाई की किसी क्विज या किसी प्रतियोगिता में अच्छे नंबर ला सकते हैं।
बस अपने जो पढ़ाई लिखाई का दिमाग है उसको स्थिर रखिएगा, दस जगह मत दौड़ाइएगा। जो भी लोग डॉक्टर बनना चाहते हैं या मेडिकल फील्ड में जाना चाहते हैं उनके लिए कुछ अच्छे मौके ये महीना लेकर आ रहा है। जो लोग कॉमर्स के स्टूडेंट हैं उनके लिए भी थोड़ा सा अच्छा रिजल्ट लेकर आएगा। जो लोग किसी कंपटीशन के लिए तैयारी कर रहे थे उनके लिए भी ये वक्त अच्छा होगा। और बस अपने निर्णय सोच समझ कर लीजिएगा, किसी की बातों में मत आ जाइएगा। इस महीने आपको भ्रम फैला रहेगा, आप सही निर्णय ना लेने की वजह से अपने करियर में पीछे हो सकते हैं। बात करें आपके वैवाहिक जीवन प्रेम संबंध की, तो ठीक है, वैवाहिक जीवन प्रेम संबंध सब कुछ ठीक है। जीवन साथी से लगाव होगा, प्रेमी प्रेमिका का प्यार होगा, एक दूसरे के प्रति झुकाव होगा, आनंद का समय बिताएंगे। जो कोई गिले शिकवे चल रहे थे वो दूर हो जाएंगे, फिर से दो दिल मिलेंगे। जिनका विवाह हो चुका है वो अपने जीवन साथी के साथ यादगार वक्त बिताएंगे। जिनकी तलाक उलाक की बात चल रही थी वो लोग फिर से तलाक उलाक खत्म करके एक नया मौका देंगे जिंदगी को आगे बढ़ाने का। जो कुंवारे हैं उनके जीवन साथी मिल सकता है। तो प्रेम संबंध वैवाहिक जीवन के लिए हर मायने में वक्त अच्छा ही रहेगा। अगर बात करें आपके हेल्थ की, तो जो लोग डायबिटीज से परेशान हैं, जो लोग हाई ब्लड प्रेशर से परेशान हैं या लो ब्लड प्रेशर से परेशान हैं, अपना पूरा ध्यान रखें और अपने सभी टेस्ट वगैरह, अपनी दवाई वगैरह वक्त वक्त पे खाते और करवाते रहें टेस्ट। शरीर को आपको बहुत अच्छे से बना कर रखना होगा, नहीं तो जोड़ की समस्या हो सकती है। स्वास्थ्य को लेकर अगर लापरवाही बरतेंगे तो पंद्रह तारीख के बाद दिक्कतें बढ़ सकती हैं। महीने के अंत में जैसे जैसे पंद्रह तारीख आएगी, पंद्रह, सोलह, सत्रह, अठारह, बीस, इक्कीस, आप बीमारियों से ग्रसित हो सकते हैं। स्वभाव में चिड़चिड़ापन, मन में खटास, ये सब चीज़ें आपको परेशान करेंगी। दिल में बेचैनी, डॉक्टर की संपर्क में रहें, रूटीन चेकअप कराएं, छोटी छोटी चीज़ों को इग्नोर ना करें। अब बात करें तो नंबर की, तो तीन नंबर लकी है और करीब करीब सेवेंटी परसेंट आपको शुभ परिणाम मिल रहे हैं। और गुलाब जैसा लाल कलर जो होता है, गुलाब का कलर, वैसा रंग आपको लाभ देगा। देखिए, ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः मंत्र का जाप करिए, केसर का टीका लगाइए, पीली चीजों का दान या पीली चीजें बहते हुए पानी में बहाइए तो कष्ट कम हो जाएंगे। बाकी मैं यही कहूंगा कि हनुमान चालीसा पढ़ते रहिए और अपनी जन्म कुंडली में बैठे हुए ग्रहों को सही करने के लिए आपको अप, अपनी कुंडली की जांच करानी चाहिए।